दिल्ली के भारत मंडपम में भगवान mahavir jayanti पर आयोजित कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल हुए। इस दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने भगवान महावीर के चरणों में पुष्प अर्पित कर वहां मौजूद जैन संतों का आशीर्वाद लिया। आयोजित कार्यक्रम के मौके पर PM Modi ने स्मारक डाक टिकट और एक सिक्का भी जारी किया और वहां मौजूद लोगों को संबोधित भी किया। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि मैं mahavir jayanti के इस शुभ अवसर पर सभी देशवासियों को शुभकामनाएं देता हूं। चुनाव के कठिन समय में ऐसे पवित्र कार्यक्रम में शामिल होना मन को शांति दे रहा है। हम आपको बता दें कि जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर भगवान महावीर ने सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य के सिद्धांत देकर शांतिपूर्ण सह अस्तित्व और विश्व बंधुत्व को बढ़ावा दिया। आज भगवान महावीर के जन्म कल्याणक पर भारत मंडपम में सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया।
मानवता को वाद विवाद से बचाने के लिए अनेकांतवाद और स्यादवाद जैसे दर्शन दिए हैं। अनेकांतवाद यानी एक विषय के अनेक पहलुओं को समझना, दूसरों के दृष्टिकोण को भी देखने और स्वीकारने की उदारता वाला, आस्था की ऐसी मुक्त व्याख्या, यही तो भारत की विशेषता है और यही भारत का मानवता को संदेश है। साथियों, आज संघर्षों में फंसी दुनिया भारत से शांति की अपेक्षा कर रही है। नए भारत के इस नई भूमिका का श्रेय हमारे बढ़ते सामर्थ्य और विदेश नीति को दिया जा रहा है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, इसमें हमारी सांस्कृतिक छवि का बहुत बड़ा योगदान है। आज भारत इस भूमिका में आया है क्योंकि आज हम सत्य और अहिंसा जैसे व्रतों को वैश्विक मंचों पर पूरे आत्मविश्वास से रखते हैं। हम दुनिया को ये बताते हैं कि वैश्विक संकटों और संघर्षों का समाधान भारत की प्राचीन संस्कृति में है, भारत की प्राचीन परंपरा में है।